इस लेक्टर में डिस्स करेंगे प्लांक से रिडियाशन लॉग क्या होता है और इसकी क्या क्या प्रोपर्टीज होती है आए समझते हैं विडियाशन की जो एनर्जी डंसिती होती हैं किस रेंज में लेमड़ से लांड प्लस दी लेंबडा यह होती है U lambda D lambda is equals to 8 by D lambda upon lambda की power 4 into E जहाँ पर E होती है average energy of harmonic oscillator और इसका derivation अमने लगसे drive क्या हुआ है अगर आपने वो lecture नहीं देखा तो प्लीज देख लेना जहाँ पर E की value होती है E is equals to H C upon lambda exponential H C upon lambda के T minus 1 यह होती है average energy of harmonic oscillator और यह वाली पूरी की पूरी value इस equation में put कर देंगे तभी आजाएगा U lambda D lambda equals to 8 by H C upon lambda की power 4 exponential H C upon lambda के T minus 1 इसी को कहते हैं plants radiation law यह plants की radiation law की energy density जहाँ पर lambda होती है wavelength of the radiation H होता है plant constant और C होती है speed of light अगर आपको इस energy की equation में कोई problem है तो यह equation हमने drive की equation है जो की यह कहलाती है average energy of harmonic oscillator और इस equation को हम कहते हैं plants radiation law थैंक यू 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 अपल को हम दो का यूल और यूला है ऑग है जगन एू यू यूई यू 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 यूब है अगल को है यू यूजड़ प्लबागदू टो यूज़गदू धर शेईना तर रहना हमने धूएगा यूड़़शवा यूट यूएज़बावदों वारű यूड़